सिद्ध कुंज का इस्तरोत हिंदी में शिब जी बोले ये देवी सुनों मैं उत्तम कुंज का इस्तरोत का उपदेश करूंगा जिस मंत्र के प्रभावशे देवी का जब पाठ सफल होता है कवच अरगला केलक रहश शुक्त द्यान न्यास यहां तक की अर्चन भी आवशक नहीं है केवल कुंज का के पाठ से दुर्गा फार्टखा फल प्राप्त हो जाता है यह कुंज का अतियंत गुप्त और देवों के लिए दुरलव है मंत्र में आए बीजों का अर्थ जानना ना संभव है ना आवशक है और ना वांचनिय है केवल जब परियाप्त है यह रुद्र शरूपनी तुम्हें नमस्कार है यह मधुदैत्यों को मानने वाली तुम्हें नमस्कार है केटब बिनाशनी को नमस्कार है महिशाश्र को मानने वाली देवी तुम्हें नमस्कार है सुम्ब का हनन करने वाली और निश्म को मानने वाली तुम्हें नमस्कार है ये महादेवी मेरी जब को जागरत और शिद्ध करो एंकार के रूप में शष्टिस रूपनी हरीम की रूप में शष्टिपालन करने वाली क्लीम के रूप में काम रूपनी तथा निखिल प्रह्मा का शरूप हो। दांदीम दुम के रूप में मेरा कल्णार करो। रोपर नाधनी। ब्रूम के रूप में हे कल्न्यान कार्णी भैरवी बवानी तुम्हें बार बार प्रणाम है अम कम चम टम तम पम यम शम बीम दूम एम बीम हम चम दिजाग्रम दिजाग्रम इन सब को तोड़ो और दीप्ति करो करो शाहा पाम बीम पूम के रूप में तुम पारवती पूना हो खाम खेम खूम के रूप में तुम खेचरी आका शाने अथवा खेचरी मुत्रा हो शाम शीम शूम शरूपनी शफसती देवी के मंत्रों को मेरे लिए सिद्ध करो यह कंजिका इस्तोत्र मंत्र को जगाने के लिए है इस इसे भक्तिहीन पूर्शों को नहीं देना चाहिए यह पारवती इसे गुप्त रखो यह देवी जो बिना कुझ का के सवसती का पाड़ करता है उसे उसी प्रकार सिद्धी नहीं मिलती जिस पकार बन में रोना निर्थक है इस प्रकार सिरी रुद्या मलके गौरी तंत्र में पारवती संबाद में सिद्धी कुझ का इस्तोर संपूर्ण हुआ फ्रेंट्स आप लोगों को मेरा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहा है तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए वीडियो को ज्यादा प्रेंट्स जय माता की